हलो और वेरी वाम वेल्कम चौल अफ्यू कैसे हैं आप सब लेर्ण इस बताव डूर्स के डेले डूर्स के सेशन में आप सब का स्वागत है जी हां एफिक्सिस एंड रूट वर्ड का वही स्रीज जिसमें पिछले तीन एपिसोड से लगातार मैं डिफरेंट डिफरेंट फो है कई बार वर्ड सब्चेशन में देखा गया है और SSC, CGL और CHSL में कई बार इसके कोशन देखे गया है चुकिए इंपोर्टन्स बहुत जदा है और फोबिया की संख्या बहुत जदा है इसलिए एक और एपिसोड और ये आखरी एपिसोड है इसके बाद फिर हम कुछ कर दोए यहां पर इस एपिसोड को सुरू करने से पहले बच्चे एक इंपोर्टन जानकारी है आपके लिए यहां पिछले एपिसोड में जब मैं बता रहा था तो मैंने यहां पर आप देखेंगे मैंने वहाँ पर एंड्रोफोबिया बताया है जिसमें उसकी स्पेलिंग में आर मिसिंग है मैं बोल एंड्रोफोबिया ही रहा हूँ समझाया भी मैंने एंड्रोबोल करके ही है स्पेलिंग में सिर्फ आर मिसिंग है बोर्ड पर जो लिखा गया है तो बच्चे उसकी जो सही spelling है वो है A-N-D-R-O वहाँ पर सिर्फ लिखने में R मिसिंग है तो आप इसे ध्यार रख लेंगे, आप ऐसा नहीं समझेंगे कि A-N-D-O इसको लिखते हैं और पढ़ते एंडरो है, जी नहीं इसकी spelling है A-N-D-R-O-P-H-O-B-I-A यहाँ आप चलिए यहाँ पर आज का हम देखते हैं कि कौन-कौन सा फोबिया इसमें लाया गया है और किसकी चर्चा यहाँ पर आज की जाएगी, जी हाँ फोबिया की बात यहाँ पर हम करेंगे Root वर्ड में, चलिए, आज का जो पहला फोबिया है वो है बिब्लियो फोबिया जी हाँ बिब्लियो फोबिया आज का जो पहला है वो है बिब्लियो फोबिया और जैसा कि आपको पहले से पता है जैसा कि आपको पहले से पता है कि फोबिया का मतलब है फिर और Biblio एक Greek origin का prefix कह सकते है इसे आप इसे root word माल लो जहां क्यों कि ये सुरुवात में जुर रहा है इसलिए कई जगा पर इसे prefix लिखा जाता है कई जगा पर इसे root word कहके treat करते है तो मैं यहाँ पर prefix ही लिखते रहा हूँ उसे कोई फरक नहीं परता है और इसका मतलब होता है book जहां इसका मतलब होता है book और इसलिए जो ये bibliophobia है इसका मतलब हो गया fear of book किताबों से जिसे डर लगता है उस डर को हम कहते है bibliophobia क्या कहते है bibliophobia किताबों से जिसे डर लगता है उस डर को कहा जाता है विबलियोफोबिया चले अगला देखा जाए अगला जो आज का है वो है तैनेटोफोबिया जी हाँ तैनेटोफोबिया यहाँ मुझे याद है पिछले comment box के session में मैंने इसकी चर्चा भी की थी एक कोई सिजान नाम का बंदा है जिसने ये सवाल पूछ नहीं से कहते हैं अगर किसी आदमी को मौत से डर लगता है तो उस डर को क्या कहा जाएगा तो देखिए यहाँ पर एक word है तैनेटोफोबिया जैसा कि आप फोबिया से जानते ही है इसका मतलब होता है फियर तो थैनेटोफोबिया स्टैंड्स फो फियर ओफ डेथ जहां यहाँ पर बताया पहला बताया बिबलियोफोबिया दूसरा बताया थैनेटोफोबिया चली आज का तीसरा देखा जाए एंटोमोफोबिया जहां एंटोमोफोबिया यहां देखा जाए एंटोमोफोबिया इसमें भी आप यहाँ पर फोबिया सबसे परचित है फियर और यहां एक word है entomos जिसका मतलब होता है insect जिहां क्या मतलब होता है insect entomos का मतलब होता है insect और इस वज़े से यह जो entomophobia है इसका sense आ गया fear of insects जिहां कीरों से कीट पतंगों से जिन्हें डर लगता है उस डर को हम कहते हैं entomophobia जिहां क्या कहते हैं entomophobia चलिए आज का जो अगला है वो देखा जाए नोसो फोबिया जिहां नोसो फोबिया यहां देखिए phobia का as usual आप इसमें अब भूल से भी भूल आपको नहीं हो सकती है इतनी बार मैंने इस पिछले तीन एपिसोड में और आज के भी एपिसोड में इसकी चर्चा की है कि आप कभी भी यह भूल नहीं सकते कि फोबिया का मतलब होता है डर फियर जिहां और नोशो यह जो है नोशोस एक वर्ड है जिसका मतलब होता है disease irrational fear of disease को कहते है nosophobia fear of disease इसको कहा जाता है मतलब बिमारीों से जिसे डर लगता है किसे भी प्रकार की बिमारी हो उस डर को हम कहते है nosophobia और जैसा कि मुझे याद आ रहा है इसको मैं अलग पॉइंट में नहीं दर साओंगा यहाँ पर कई बार इसके लिए एक दूसरे सब्द का इस्तमाल किया जाता है और उसको कहते है pathophobia जी हाँ उसको कहते है pathophobia और यह जो word है यहाँ पर patho यह एक word है pathos इसका मतलब होता है disease जी हाँ same same है दोनो nosophobia कहलो या pathophobia कहलो दोनों का sense same है अभी जो हमने बताया आपको यहाँ पर बिब्लियोफोबिया किताब से डर को कहते है थेनेटोफोबिया मौथ से जिसे डर लगता है उस डर को कहते है entomophobia कीट पतंग कीरे मकोरे इंसेक्ट से जो डर होता है उस हम कहते है entomophobia और यहाँ पर देखा जाए नोसोफोबिया नोसोफोबिया का मतलब है की fear of disease जी हाँ और इसके लिए मुझे यहाँ पर दूसरा word भी है कई बार ऐसा भी पूछाता है option में आपको नोसोफोबिया नहीं दिखेगा पैथोफोबिया दिखेगा तो उसका भी मतलब वही है चलिए अब अगला देखा जाए phasmophobia जी हाँ phasmophobia अब यहाँ पर है phobia का sense यहाँ पर है fear और phasmo का मतलब है एक word है phasmo इसका मतलब होता है ghost जी हाँ जिसे भूद से डर परता है जी हाँ fear of ghost is called phasmophobia जी हाँ fear of ghost इसे आप कह सकते है fear of disease जी हाँ fear of disease चलिए अगला देखा जाए arachnophobia जी हाँ arachnophobia a-r-a-c-h-n-o phobia और as usual यहाँ phobia का sense fear से है जी हाँ phobia का sense fear से है और यहाँ एक word है arachne a-r-a-k-h-n-e जी हाँ यह ग्रीक औरेजन का word है और इसका मतलब होता है spider जी हाँ तो arachnophobia का मतलब है fear of spider अब देखे एक बार फिर से मैं यहाँ पर दोहरा दूँ जी हाँ यहाँ यहाँ आप देख पा रहे होंगे कि बिब्लियो फोबिया का मतलब है यहाँ जो word है मैं बार बार कहा हूँ कि इसको जो सुरुवात में phobia के अलाबा जो जुड़ा हुआ यहाँ पर सब्द है इस चीज को जरूर ध्यान में रखिए तो बिब्लियो का मतलब होता है बुक और बिब्लियो फोबिया का मतलब हो गया बुक से डर यहाँ फिर ऑफ बुक उसी तरीके से यहाँ पर थेनेटो जो है वो थेनेटोस वर्ड से बना है और इसका मतलब होता है death तो fear of death is called ternetophobia या entomo अब देखिए कि entomo जो है इसका मतलब होता है insect और fear of insect is called entomophobia फिर यहाँ पर देखा जाए nosophobia तो nosophobia का मतलब है nosos एक word है इसका मतलब होता है disease और इसी के लिए मैंने दूसरा भी बताया यहाँ पर pathophobia fear of disease इसे भी कहते है pathos एक word है इसका मतलब होता है disease फिर मैंने बताया यहाँ पर phasmophobia phasmophobia का मतलब है fear of ghost जी हाँ एक word है phasmo उसमें ghost यहाँ पर उसका meaning आता है और इसी लिए जो भूत से डर लगता है उसे कहते हैं phasmophobia जी हाँ अब देखिए हाँ पर arachnophobia है arachnophobia का मतलब होता है arachnick word है और इस word का मतलब होता है spider most probably यह सारे greek origin कही word होते है origin कहा का है इसको ध्यान में रखें ना रखें क्या फरक पड़ता है बस यह सब्द आपको ध्यान में रहना चाहिए बिबलियो मतलब book थेनेटो मतलब death entomo मतलब insect नौसो मतलब disease या पैथो मतलब disease phasmo मतलब ghost और arachno का मतलब होता है spider तो यहाँ पर देखिए कि अभी fear of book, bibliophobia fear of death उसको कहते है थेनेटोफोबिया fear of insect को कहते है entomo phobia fear of disease को नौसोफोबिया कह सकते है या पैथोफोबिया कह सकते है fear of ghost को आप कहेंगे phasmo phobia और fear of spider को कहेंगे arachno phobia चले, अब यहाँ पर आज का हम अगला देखते है आज का जो अगला है वो है टैको phobia जिहां टैको phobia अब देखिए जैसा कि as usual यहाँ phobia का sense fear से है यह जो word है टैको इसका मतलब होता है speed जिहां speed तो fear of speed को हम कहते हैं टैको phobia जिहां क्या कहते है fear of speed को हम कहते हैं टैको phobia ऐसा कोई भी बंदा जिसे speed से डर लगता है उसे हम कहते हैं टैको phobia चले इसका अगला देखा जाए मोनो फोबिया जहां अब यहां पर देखा जाए as usual जो यहां sense आ रहा है वो फोबिया का फिर से as usual जो है वो fear जहां और यहां mono का मतलब alone से है जहां क्या मतलब है इसका alone यानि अकेले पन से जिसे डर लगता है जहां fear of loneliness कह सकते हैं जहां अकेले पन से जिसे डर लगता है और इसके लिए भी एक दूसरा सब्द इस्तमाल किया जाता है दूसरे तरीके से भी इसको कह सकते हैं आप autophobia कहते हैं जहां कभी-कभी आपको examination में ये भी देखने के लिए मिल सकता है तो यहां देखिए कि जब मैंने कहा mono, mono का मतलब है alone या auto का मतलब है self मतलब खुद में अकेले पन से डर लगता है जब आप अकेले किसी जगा पर है या फिर अकेले होने से डर लगने को हम क्या कहते हैं monophobia कहते हैं या फिर autophobia कहते हैं चले अगला देखा जाए आज का और आज का अगला है तेलेसोफोबिया जा यहां तेलेसोफोबिया अब यहां देखिए कि यहां इसमें जो वर्ड है वो है तेलेस ट-H-A-L-A-S-S तेलेस का मतलब होता है सी या ओसन जा हैं सी या ओसन अब यहां फोबिया का as usual meaning है तो आप समझ स लगते हैं कि महासागर या समद्र जहां सी और ओसन से जिसे डर लगता है उस डर को हम कहते हैं तेलेसोफोबिया जहां क्या कहते हैं तेलेसोफोबिया मतलब यहां पर देखिए कि फिर से मैं एक बार दिखा दू बता दू यहां पर ताकि मैं बार बार रिवीजन यहां आपको याद रह जाएगा दिमाग में बंदे, यहां सबसे बड़ी बात है, कि फोबिया आपको तो ध्यान में पहले से आ चुका है, टेको का मतलब होता है, स्पीड, मोनो का मतलब होता है, अलोन यानि लोनलिनेस से डर होना, आटोफोबिया में आटो का सेंस यहां सेल्फ से है, और थेलेसोफोबिया में जो वर्ड है थेलेसो, यह एक ग्रीक औरेजन का वर्ड है थेलेस जिसका मतलब होता है, सी या ओशन, यानि सी या ओशन से जिससे डर लगता है, उस डर को हम कहते है तेलसोफोबिया, अब अगला देखा जाए, जो है जिफाइरोफोबिया, जिहां, जिफाइरोफोबिया में यहाँ पर फोबिया का as usual sense है फियर, और एक वर्ड है ग्रीक ओरिजन का जिफ्यूरा, इसका मतलब होता है ब्रिज, जिहां, जिसको ब्रिज से लगता है उस डर को कहते है जिफाइरोफोबिया जिया यहां देखिए कि एक जो सुरू में लगा हुआ है जिफाइरो ये ग्रीक औरिजिन का वर्ड है जिफियूरा और जिफियूरा का मतलब होता है ब्रेज इसका मतलब है कि फियर ओफ ब्रेज इस कॉल जिफाइरोफोबिय जी हां क्या कहलता है पूल से जो डर होता है पूल पर जाने से डर होता है या उस वज़े से पूल की वज़े से जो irrational fear उत्पन होता है उसे हम कहते है जिफारोफोबिया चले आज का जो अगला है वो है क्लॉस्ट्रोफोबिया ये कई बार examination में पूछा गया है phobia का as usual fear होता है और ये जब claustro है ये latin origin का word है claustrum जिसका मतलब होता है lock यानि किसी जगह पर फस जाना बंद हो जाना सकरी जगह पर छोटे जगह पर फस जाने बंद हो जाने से जो डर लगता है उस डर को हम कहते है जी हाँ आप इसे कह सकते है fear of being set up in a confined place जी हाँ or space याँ पर क्या है कि किसी सकरे छोटे जगह में फस जाने को लॉक हो जाने को उसका जो डर है उससे जो irrational fear उत्पन होता है उसे हम कहते है claustrophobia और यहाँ जो claustro लिखा गया है वो latin origin का एक word है claustrum जिसका मतलब होता है lock तो चलिए अभी जो हमने यहाँ पर पढ़ा वो पढ़ा पहला टैको फोबिया और टैको में जो टैको फोबिया में जो टैको वर्ड है उसका मतलब होता है speed तो हमें समझ में आया कि fear of speed is called टैको फोबिया फिर आया monofobia mono का मतलब है alone जिहां phobia का मतलब fear यह नहीं जो अकेले पन से fear of loneliness कहते है उस को उस डर को कहा जाता है monofobia और इसके लिए कभी-कभी autophobia भी आपको और इसका मतलब होता है self thalesophobia यहां पर एक word है thales इसका मतलब होता है sea या ocean और इस डर को यानि की समंदर से और महासागर से जो डर लगता है sea और ocean से जो डर लगता है उस डर को उन कहते है thalesophobia यहां है जफार फोबिया का मतलब है fear of breeze और यह एक word है jefura इसका मतलब होता है breeze यानि पूल से किसी पी प्रकार का जो irrational fear है वहाँ जाने से या देख कर उस पर आपके सवारी के आपके means of communication के गुजरते समय आपको जो डर महसूस होता है जो irrational fear होता है उसे हम कहते है zafirophobia और claustrophobia का मतलब है किसी confined place में फस जाने बंद हो जाने से जो डर लगता है उस डर को हम कहते है claustrophobia चले वाज का अगला देखा जाए और जो अगला है वो है दिदैस्किलियानोफोबिया यहाँ देखिए कि यहाँ जो लिखा गया word है इसका उचारन थोड़ा कठिन है मैं दुबारा फिर से कह दू दिदैस्किलियानोफोबिया जी हाँ क्या उचारन है दिदैस्किलियानोफोबिया डी आई डी ए एस के एल ई आई एन ओ और फोबिया इसके साथ जुड़ा हुआ है दिदैस्किलियानोफोबिया जी हाँ एक word है दिदैस्को जी हाँ दिदैसकलियनोफोबिया क्या क्या कहते हैं दिदैसकलियनोफोबिया एक बार फिर से डी-आई-डी-ए-स-क-a-l-e-i-n-o-p-h-o-b-e-a क्या उचारन है दिदैस क्लियानोफोबिया तो इस डर को इसके उचारन से ही आपको डर लग जाएगा खेर दो तीन बार प्यास करेंगे मैं बार बार दोहरा दे रहा हूं दिदैस क्लियानोफोबिया दि-द-स क्ली फोबिया ड-I-D-A-S-K-A-L-E-I-N-O-P-H-O-B-I-A और एक word है दिदैस को जिसका मतलब होता है to teach यानि fear of school को कहते है दिदैस कलियानोफोबिया इसके लिए कभी कभी इसकोलियोनोफोबिया भी यूज किया जाता है जिहां सकोलियोनोफोबिया यहां देखिए एक word है size इसका मतलब होता है knowing जिहां एक word है size इस word से बना हुआ है यहां पर देखिए कि इसका sense आता है knowing और यह भी same same है fear of school जिहां यह भी same है fear of school अब जो पहला है दोनों का उचारण यहां पर वैसा ही है school से जो डर लगता है उस डर को कहते है देखिया नॅफोबिया यहां सबसे कटिन मुझे लगता है इसका अचारण अभी तक आपको यही महसूस होगा मैं फिर से दोहरा दू, डिदैस्क लियानोफोबिया और इसको लियोनोफोबिया, इसका मतलब है fear of school, जी हाँ क्या मतलब है fear of school, चले आज का अगला देखा जाए, वो है I-phobia, जी हाँ आइफोबिया, यहाँ जो I-word है इसका मतलब होता है poison or rust, जी हाँ, poison or rust, मतलब यह है कि fear of poison, जहर से जो डर लगता है, उस डर को क्या कहते है, आइफोबिया, जहर से जो डर लगता है, उसे कहते है, आइफोबिया, और इसकूल से जो डर लगता है, उसे कहते है, दिदैस्क लियानोफोबिया, यह इसको लियोनोफोबिया, यह ध्यान रखेगा, मैं बार बार उच चारण कर दे रहा हूँ चले आज का जो अगला है यहां पर वो है मैयूसियोफोबिया जहां क्या है मैयूसियोफोबिया मैयूसियोफोबिया और इसका मतलब होता है फोबिया का सेंस यहां पर है और एक वर्ड है वो है मैयूसियोफोबिया मैयूसियोफोबिया का मतलब होता है प्रिगनेंसी तो मतलब यह है कि प्रिगनेंसी से डर लगता है या बच्चे को जर्म देने से जो डर लगता है उस डर को कहते हैं मैयूसियोफोबिया मैयूसियोफोबिया मेयुसियोफोबिया कहते है इसे जहाँ यहाँ पर इस बारी में जो मैं इरेज करने के बाद आगे लिख रहा हूँ लगभग सभी के उच्छारंग कटिन है मैं दोहराद हूँ यहाँ फिर से देदास कलियानोफोबिया या स्कोलियोनोफोबिया आयोफोबिया इजी है, दिदासकलियानोफोबिया, फियर आफ स्कूल, स्कोलियोनोफोबिया, फियर आफ स्कूल को कहते हैं, आयोफोबिया बहुत इजी है, पॉईजन से जो डर लगता है, उस डर को आयोफोबिया कहते हैं, और मेउसियोफोबिया जो है, बच्चे को से जो डर लगता है उसे कहते हैं में उसी ओफोबिया चलिए आज का अगला यहां देखते हैं वह है केटाप्ट्रोफोबिया जिहां केटाप्ट्रोफोबिया और यहां फोबिया का मतलब है फियर और जो यह वर्ड है किटाप्ट्रो इसका मतलब होता है मिरर जिहां किटाप cataprophobia का मतलब है आइने से जो डर लगता है उस डर को हम कहते हैं cataprophobia क्या कहते हैं cataprophobia c-a-t-o-p-t-r-o जी हां cataprophobia एक बार फिर से दोहरा दू मैं यहां पर बार बार इसले दोहरा रहा हूं बच्चे क्योंकि यह सब्द आपके दिमाग में रह जाए मेरे साथ आप scholianophobia या squeeze ओफोबिया फिर मैंने यहां पर कहा मे उस्यो फोबिया और अभी जो मैंने कहा वो कहा के taprophobia चलिए आज का जो अगला है वो है बाथमोफोबिया जहां क्या है बैतमोफोबिया यहां जो वर्ड है बैतमो यहां इसका मतलब होता है स्टेप से यहां बैतमो का मतलब होता है स्टेप से यहां स्टीफ स्लोप से कि जो ढाल होता है यह सीड़ी होता है स्टेर्स होता है सीड़ियां होती है या जो ढालूआ रस्ता होता है जहां बहुत ज़्यादा ढाल हो तिक्षिन ढाल उससे जो डर लगता है उसको कहते हैं बैथमोफोबिया क्या कहते हैं बैथमोफोबिया और आज का जो एक आखरी यहां पर मैं बता रहा हूँ वो है गेमोफोबिया जिहां गेमोफोबिया यहां फोबिया का मतलब है फियर और गेमो से है मैर्वेज जिहां जिसको बिवाह से डर लगता है उस डर को कहते हैं गेमोफोबिया जिहां क्या कहते हैं गेमोफोबिया जिसे बिवाह से डर लगता है उसे क्या कहते हैं गेमोफोबिया चले एक बार फ वो है दिदास्क लियानोफोबिया दूसरा जो है वो स्कोलियोनोफोबिया है स्कोलियोनोफोबिया का मतलब होता है फियर अफ स्कूल और दिदास्क लियानोफोबिया का मतलब भी होता है फियर अफ स्कूल अब आगे है आयोफोबिया इसका मतलब होता है fear of poison, meosiofobia का मतलब होता है fear of pregnancy, जी हाँ pregnancy से डर लगे, बच्चे को जर्म देने से डर लगे उस डर को कहते हैं, meosiofobia और cataprophobia जो आईने से डर लगता है उस डर को कहते है, cataprophobia और उसके बाद जो हैं मैंने बताया bathophobia, जी हाँ confused नहीं होएगा वो था bathophobia, यह है bathophobia और bathophobia का मतलब होता है seedyo से, ढाल से, steep slope से जो डर लगे उस डर को कहते है, bathophobia और जो आखरी यहाँ पर मैंने बताया वो बताया आपको gamophobia और gamophobia का मतलब यहाँ पर marriage से है, विवाह से जो डर लगता है उसे कहते हैं हम gamophobia जिहां तो यहां मैं समझता हूँ कि अभी जितने मैंने यहां पर बताये हैं चलिए एक बार मैं इसको लिस्ट कर दूँ जिहां आप भी चाहें तो मेरे साथ कोसिस कर सकते हैं लिस्ट करने की चले जो आज मैंने यहां पर पहले बताया आपको बताया बिबलियो जिहां पहला उसके बाद जो मुझे ध्यान में आ रहा है वो है फैसमो, फिर थनैटो, फिर मैंने बताया एंटोमो, फिर मैंने बताया नोसो या पैथो, जी हाँ, फिर मैंने बताया मूनो या ओटो, फिर यहाँ पर जो बताया वो बताया थेले सो फिर बताया एरेक्नो चलिए अगर इसके साथ आप फिर लगा देते हैं तो इसका सेंस क्या आता है बिबलियो का सेंस आता है बुक से जिहाँ फैजमो का सेंस आता है घोस्ट से तेनेटो का मतलब आता है डेट से जी हाँ एंटोमो का आता है इंसेक्ट से नोसो और पैथो दोनों का सेंस आता है डिजीज से इसका आता है अलोन या सेल्फ या लोनलिनेस से जे हां तेलेसो का आता है सी या ओसल से और एरेक्नो का आता है स्पाइडर से तो देखिए यहां पर जो अभी लिस्ट में आया वो आया बिब्लियोफोबिया का मतलब किताब से डर, फैस्मोफोबिया का मतलब भूत से डर, थेनेटोफोबिया का मतलब मौत से डर, या पैतोफोबिया का मतलब है बिमारी से डर, मोनो या ओटोफोबिया का मतलब है अकेले पन से डर, तैलसोफोबिया का सी या ओसन से डर, और एरेकनोफोबिया का मतलब है स्पाइडर से डर, चले, अब जो अगला है वो है जिफाइरोफोबिया, जिहां, दूसरा था कलॉस् खी उसके बाद था धिदैस क्लियानोफोबिया फिर था इसी के साथ अगर आप लिख दो तो फिर फे फिर प्रॉ हर्फ़ के बाद आया केटऊप्टूफूबिया फिर आया बैतमोफोबिया पिर आया गेमोफोबिया और कोई रह गया बिबलियोफोबिया एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस ग्यारा बारा तेरा चाउदा पंदरा और एक जो बस गया हां जी उसका उचारन मैउसियोफोबिया जी हां अब यहां पर देखिए कि अगर आप इस सब के साथ फोबिया जोर देते हैं तो जो सेंस आता है जी फाइरो फोबिया का मतलब होता है मैंने अभी बताया कि इस एक वर्ड है जी फ्यूरा उसका मतलब होता है ब्रिज जी हां कलोस्ट्रो का मतलब होता है लॉक यानि कि किसी confined place में फस जाने बंद हो जाने से जो डर लगता है दिदैस कलियानोफोबिया इसको आप स्कूल के सेंस में रख सकते हैं ऐसे दिदैस को एक वर्ड है इसका मतलब होता है किसी instructional है नौइं से साइस सिक वर्ड है और आयों का मतलब होता है पोईजन या रस्ट से क्टैप्टू का मतलब होता है और मिरर से और बैथमों का मतलब यहां पर जो आता है वो आता है स्टिप से या स्टीफ स्लोप से जहां स्टीफ स्लोप से भी इसका सेंस आता है और गेमों का आता है मैरेंस से अभी देखिए उचारन में जहां जहां आपको परिशानी है जो दुबारा मैंने बताया था एक है फिर से देख लीजे दिदैस मैं बार-बार कहे रहा हूं दिदैस कलियानोफोबिया या फिर स्कोलियोनोफोबिया फिर उसके बाद आया के टैक्ट्रोफोबिया फिर आया मेउसियोफोबिया जी हां मेउसियोफोबिया तो यह जो उचारण है आप एक बार अगर इसको प्राक्टिस करेंगे आसानी से यह आपके जहन में बस जाएगा मैंने पहले भी कहा है कि सुरुवात में फोबिया के पहले जो सब्द लगा हुआ है वो आपके लिए अत्यांत महत्पुर्ण है उसे आप ध्यान में रखें मैं समझता हूँ कि फोबिया पर लाया गया ये चारो एपिसोड आपके लिए फाइद चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज सब्सक्राइब कर लें जो लोग पहले से जुड़े हुए हैं वो इसे ज्यादा से ज्यादा सोचल नेट्वर्किंग साइट पर सेयर करें पढ़ें पढ़ाएं मस्त रहें खुश रहें अगले दिन एक नए रूट वर्ड के झाल